Good morning everyone, myself Hiral Shastri और आज हम जो सब्स्टिट्यूशन टेक्निक देखने वाले हैं उसका नाम है PLAYFAIR CIPHER, one of my favourite substitution technique जो मुझे बहुत अच्छी लगती है। अब देखो, प्ले फेयर में हमें करना क्या होगा, जीटीओ के हिसाब से ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है कि जो हर बार एग्ज़ाम के अंदर पूछा जाता है। सो, सबसे पहले आपको इसमें करना है फाइव क्रॉस फाइव मैट्रिक्स का एक बॉक्स बनाना है, जिसके अंदर हमें क्या करना होगा, जो भी हमारे की के लेटर्स दिए गए होंगे उनको हमें उसके अंदर सब्स्टिट्यूट करना है। उसके बाद अब देखो फाइव क्रॉस फाइव है तो कितने बॉक्स बनेंगे, ट्वेंटी फाइव, और हमारे पास अल्फ़ाबेट्स किसने कितने होते हैं, ट्वेंटी सिक्स। अब देखो की जो दी गई होगी उसको हमें लिखना है और उसके बाद रिमेनिंग आपके पास जो भी अल्फ़ाबेट्स हो ना उसको आपको उसके अंदर फिलअप करना है। तो अब हमारे पास ट्वेंटी फाइव होते हैं, तो आपको इसके अंदर आई और जे को as a one letter count करके लिखना है। मतलब आपके पास अगर कहीं पे आई आता है तो आपको साथ में जे को लिख ही देना है। क्लियर? आप किसी दो और अल्फ़ाबेट का पेयरिंग नहीं कर सकते, आपको हर बार आई और जे का ही पेयरिंग करना होगा, क्योंकि हमारे पास ट्वेंटी फाइव बॉक्सेस है इसीलिए, और अल्फ़ाबेट हमारे पास है ट्वेंटी सिक्स। अब जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं, यहाँ पे कीवर्ड हमें दिया गया है अकरेंस और प्लेन टेक्स्ट दिया गया है हमारे पास टॉल ट्रीज। अब ज़्यादातर लोग गलती यहाँ पे करते हैं कि आपको जो प्लेन टेक्स्ट दिया गया होता है ना उसको आप अरेंज करते हो फाइव क्रॉस फाइव मैट्रिक्स के अंदर, तो आपको ये गलती यहाँ पे करनी नहीं है। आपको किसको अरेंज करना है फाइव क्रॉस फाइव मैट्रिक्स के अंदर, आपकी जो की प्रोवाइड की गई हो उसको, उसको कीवर्ड भी बोल सकते हो आप या फिर की भी बोल सकते हो। दूसरी चीज़, आपके पास जो भी रिपीटिंग लेटर्स आ रहे हो ना उनको आपको उसके अंदर फिलअप करना नहीं है। जैसे कि यहाँ पे हमने फाइव क्रॉस फाइव का एक मैट्रिक्स बना दिया। अब सब सबसे पहले उसमें क्या फिल करेंगे हम लोग, ओ। अब उसके बाद लिखेंगे हम उसके अंदर सी। अब देखो सी दो बार रिपीट हो रहा है ना, तो आप उसको बार बार नहीं लिखोगे, एक बार लिख दिया फिर ख़त्म। उसके बाद आप क्या लिखोगे, यू, उसके बाद आर। अब आर भी दो बार रिपीट हो रहा है तो एक ही बार लिखना है, दूसरी बार नहीं लिखना है। उसके बाद ई, उसके बाद एन। अब सी वापस से आया तो उसको नहीं लिखना है। तो हमारे पास इतने ही अल्फ़ाबेट्स हुए। अब रिमेनिंग अल्फ़ाबेट्स जो है हमारे ए बी सी डी के, उसको हमें यहाँ पे प्लेस करना है। तो अब क्या आएगा, ए, बी नहीं आया है तो बी, सी ऑलरेडी आ गया है तो सी को मत लिखो। फिर डी, ई आ गया है तो एफ, फिर जी, एच, आई और जे को आपको साथ में लिखना है। फिर के, L M, N आ गया है तो वो नहीं आएगा, ओ भी आ गया है तो पी क्यू, आर आ गया है सो एस टी, यू आ गया है तो वी, फिर डब्ल्यू एक्स वाई और जेड। अगर आप ये ऐसे फिलअप करते हो और आपके अल्फ़ाबेट अभी भी रिमेनिंग है तो समझ लेना कि आपने फाइव क्रॉस फाइव मैट्रिक्स बनाने में गलती की है। तो प्लेफेयर के अंदर सबसे पहला जो आपको काम करना है वो है आपको अपने कीवर्ड्स को फाइव क्रॉस फाइव मैट्रिक्स के अंदर अच्छे से अरेंज करना है। क्लियर? इतना करने के बाद हमें थोड़ी बहुत चीज़ें ध्यान में रखनी है जो बेसिक है। आप दो तीन एग्जाम्पल सॉल्व करोगे तो आपके माइंड में ये फिट हो जाएगा। सबसे पहले कि आपको अपने जो भी लेटर्स ऑफ प्लेन टेक्स्ट होंगे उनको क्या करना है, फाइव क्रॉस फाइव मैट्रिक्स के अंदर अरेंज तो कर ही देना है। उसके बाद अगर आपके पास दो रिपीटिंग लेटर आते हैं तो उनको आपको क्या करना है, सेपरेट करना है या फिर एक्स से उसको फिलअप करना है। जैसे कि यहाँ हमारे पास प्लेन टेक्स्ट में है टॉल ट्रीज। सबसे पहला स्टेप क्या है इसका पता है आपको? इसको आपको दो दो पार्ट्स में डिवाइड करना है, दो दो लेटर्स के अंदर सेपरेट करना है। सो टी ए आएगा, फिर double L, T R, double E और एस। उसमें भी एक कंडीशन है कि आप दो लेटर एक जैसे ही हो या फिर रिपीटिंग लेटर आप उसको बोल लो तो आप उसको साथ में नहीं रख सकते। तो आपको ऐसे केस में क्या करना है, उसको फिलर लेटर से ऐड करना है। और हम हर बार फिलर लेटर क्या लेंगे, एक्स। आपको एक्स को क्या मान के चलना है, आपका सपोर्टिंग कोएक्टर। यहाँ पे हम इसको क्या बोलेंगे, सपोर्टिंग कोएक्टर। मतलब जब भी आपको कहीं दो लेटर रिपीटिंग दिखे तो आपको एक्स को एज अ सपोर्टिंग कोएक्टर ले लेना है। क्लियर? तो देखो अब टी ए सही है, चलो उसमें कोई रिपीट नहीं हो रहा। अब डबल एल है हमारे पास, तो एक एल को हटा दो और उसकी जगह पे हमने क्या लिख दिया, एक्स, तो एल एक्स हो गया। फिर एल टी, फिर आर ई और ई एस। अब हमारे पास कोई रिपीटिंग लेटर नहीं है। क्लियर? तो अगर आपके पास दो रिपीटिंग लेटर आते हैं तो आपको उसको उसको एक्स से क्या करना है, सेपरेट कर देना है। इसको हम स्पेशल लेटर भी बोलते हैं। अब ऐसा करने के बाद देखो कहीं जगह पे बहुत कुछ बोला होता है कि आप एक्स वाई जेड कुछ भी ले सकते हो, बट ये मान के चलो कि आपको क्या लेना है, एक्स ही लेना है। अब ये कब लेना है, if there is an odd number of letter then add uncommon letter to complete diagram X oblique Z may be added to the last letter. मतलब जैसे कि यहाँ पे अगर ई अकेला नहीं छोड़ सकते ना आप, हमें दो लेटर की पेयरिंग करनी है तो आपको क्या करना होगा, कंपलसरीली दो दो लेटर्स तो लेने ही है। तो आपको कभी भी ऐसा लगे कि एक सिंगल लेटर पढ़ रहा है तो आप क्या करोगे, एक्स उसको फिलर लेटर के प्लेस पर ले लोगे। कई जगह पे जेड भी बोलते हैं, बट मैं प्रीफर करती हूँ एक्स को एज अ फिलर लेटर लेना। क्लियर? तो आप एक्स को एज अ फिलर लेटर ले लो। अब जैसे यहाँ हमारे पास है नेटवर्क, यहाँ पे हमने बीच में फिलर लेटर ऐड किया और कभी ऑड नंबर्स पढ़ रहे हो तो आप ऐसा कर सकते हो। अब हमें क्या करना होगा, N E T W O R. अब के अकेला हो गया तो हम किसी को अकेला तो छोड़ नहीं सकते, तो इसके लिए हम के के साथ क्या ऐड कर देंगे, एक्स को ऐड कर देंगे। तो एक्स दो स्पेशल केसेस में ऐड होता है, कब? तो कि भाई जब आपके लेटर्स रिपीटिंग हो तब। यहाँ पे जैसे एल रिपीटिंग है तो हमने एल को किससे रिप्लेस कर दिया, एक्स से रिप्लेस कर दिया। यहाँ पे के अकेला है तो हम किसी को अकेला नहीं छोड़ते, तो इसके लिए हमने क्या कर दिया, एक्स को साथ में लिख दिया। चलो अब थोड़े से रूल्स है जो हमें याद रखने हैं। जैसे कि यहाँ पे हमने वही वाला एग्जाम्पल अकरेंस को हमने यहाँ पे लिख के रखा है। अब देखो पहली चीज़ कि अगर आपके दो लेटर सेम रो के अंदर आ रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे आर और ई, सबसे पहले मैं बता दूं कि इसको हम बोलते हैं रो, इसको बोलते हैं कॉलम। तो अगर आपके दो लेटर्स सेम रो के अंदर आ रहे हैं तो आपको क्या करना है, उसके जस्ट राइट वाला जो भी लेटर हो उससे उस लेटर को रिप्लेस कर देना है। तो आर किससे रिप्लेस हो जाएगा, ई से रिप्लेस होगा। बट ई के बाद तो कुछ है ही नहीं, तो आपको ई को किससे रिप्लेस करना है, ओ से। घूम फिर के आपको कहाँ पे आ जाना है, वही वाली रो पे यहाँ पे आ जाना है। क्लियर? तो अगर सेम रो में है तो आपको उस, उस पर्टिकुलर लेटर के नेक्स्ट राइट पर जो भी लेटर होगा उससे उस लेटर को रिप्लेस कर देना है। तो आर ई से रिप्लेस होगा, ई हमारा ओ से रिप्लेस होगा। क्लियर? ये हुई सेम रो की बात। अगर वही वाली चीज़ के भाई सेम कॉलम के अंदर हो तो, जैसे कि एल और टी, तो हम क्या करेंगे, इमीडिएट नेक्स्ट लेटर जो भी होगा कॉलम के अंदर उससे उस वाले लेटर को रिप्लेस कर देंगे। सो एल किससे रिप्लेस हो जाएगा, टी से, और टी किससे रिप्लेस हो जाएगा, जेड से। अगर यहाँ पे जेड दिया होता तो, टी जेड होता तो, तो टी रिप्लेस होता हमारा जेड से और जेड हमारा रिप्लेस हो जाता ई से। जैसे रो में हमने देखा कि रैप अराउंड करके वापस आ रहा है, वैसे ही कॉलम के अंदर भी आपको वापस जाना है। ये हुए दो केस। बट भाई अगर ना सेम रो में है और ना ही सेम कॉलम के अंदर है तो फिर तो उसके लिए हमारे पास है कि जैसे आप यहाँ पे देख लो टी और ए, तो टी कहाँ पे है हमारा? यहाँ पे है और ए हमारा है यहाँ पे। अब ना ये सेम रो में है और ना ही सेम कॉलम के अंदर है। तो अब हमें क्या करना है, टी से ए तक जाना है। तो आप टी को पकड़ो और ए की डायरेक्शन में चलो। तो टी मेरा यहाँ पे है और ए यहाँ पे है। तो टी से अगर मैं जाऊँ और ए से यहाँ पे आऊँ तो दोनों किस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं? दोनों पी पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो हमारा टी किससे रिप्लेस हो जाएगा? पी से। वैसे ही अब आपको कहाँ जाना है? टी से ए तक जाना है। हमने यहाँ पे कहाँ गए थे? टी से ए तक। अब ए से टी पे जाओ तो ए से आप देखो तो यहाँ पे और टी यहाँ पे, तो दोनों एफ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो आपका ए जो है वो रिप्लेस हो जाएगा एफ से। अगर सेम रो और सेम कॉलम के अंदर नहीं है तो आपको उन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट चेक करना है और उस हिसाब से उस पर्टिकुलर लेटर को वो इंटरसेक्शन पॉइंट से आपको क्या करना है, रिप्लेस कर देना है। क्लियर? सो अब हमारे पास example है हमारा टॉल ट्रीज। क्लियर? तो देखो हमने यहाँ पे ऑलरेडी इसको सेपरेट कर लिया है। तो अब टी और ए हमने बेसिक रूल्स भी समझ लिए हैं। तो अब हमारे पास टी और ए है। तो पहला ही रूल आ गया हमारे पास कि टी यहाँ पे है और ये यहाँ पे है। तो टी से हमें यहाँ पे आना है। तो टी से अगर आप यहाँ पे आओ तो पी है और यहाँ से देखो तो ये दोनों पी पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो टी हमारा पी से रिप्लेस हो जाएगा। क्लियर? टी पी से रिप्लेस हो गया और ए हमारा होगा एफ से रिप्लेस। क्लियर? ये होगा हमारा एफ से रिप्लेस। फिर एल और एक्स है हमारे पास। तो अगेन एल यहाँ पे है, एक्स यहाँ पे है। तो सबसे पहले आप एल से एक्स की डायरेक्शन में जाओ तो वो दोनों कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं? आई और जे। तो आप आई भी लिख सकते हो और आप जे भी लिख सकते हो, कोई भी चीज़ आप लिख सकते हो, बट मोस्ट प्रिफरेबली हम हर बार आई ही लिखेंगे। फिर एक्स, तो एक्स हमारा किससे रिप्लेस होगा? जेड से, क्योंकि आप एक्स से यहाँ पे जाओ और एल से यहाँ पे आओ तो क्या मिल रहा है हमको? जेड। तो एक्स हमारा जेड से रिप्लेस होगा। उसके बाद है एल और टी, तो एल हमारा टी से रिप्लेस होगा, टी हमारा जेड से रिप्लेस होगा। तो एल टी से और टी जेड से। फिर आर और ई, तो आर ई से रिप्लेस होगा और ई होगा ओ से, तो ई एंड ओ। उसके बाद ई और एस, अगेन इंटरसेक्शन वाला आया, तो आप ई से एक्स की एस की डायरेक्शन में आओ तो ये कहाँ पे मिलेंगे? आर पे। तो ई रिप्लेस होगा आपका आर से और एस आपका किससे रिप्लेस हो जाएगा? टी से। क्लियर? तो टी ए रिप्लेस हुआ आपका पी एफ से, एल एक्स रिप्लेस हुआ आई जेड से, एल टी रिप्लेस हुआ टी जेड से, आर ई रिप्लेस हुआ ई ओ से और ई एस आपका रिप्लेस होगा आर टी से। I hope कि आपको ये PLAYFAIR CIPHER समझ में आ गया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and share my video. Thank you.